प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ हैं, पॉजिटिव हैं, आप सभी अपना Inne rwork अच्छे से कर रहे हैं। डिवाइन फेमिनिन एंड मैस्कुलिन आप सबके लिए आफ्टर Full Moon की एनर्जी लेके आई हूँ। और Full Moon की एनर्जी मैं बत-, पहले बता चुकी थी कि ब्लेसिंग्स वाली रहेंगी, आपको जितना हो सके ब्लेसिंग्स रिसीव करनी चाहिए। यानी कि, अ, एकदम यानी सडनली एनर्जी, अ, जो चेंज हुई है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। मेजर मेजर चेंजिंग, अ, आपको देखने को मिलेंगी। और आज की जो एनर्जी के बारे में मैं बात करूँ तो सुबह से तो ठीक थी आपकी एनर्जी, थोड़ी, अ, हल्की थी, लेकिन, अ, सुबह के बाद यानी कि आफ्टर, अ, नून के बाद यानी कि च-, तीन से और अब जो टाइम हो रहा है आपका तीन के बाद का जो टाइम आपका सडनली चेंज हुआ वो थोड़ा हैवी चेंज हुआ। आपको थोड़ा, अ, घबराहट हो रही है। घबराहट आपको पिछले तीन चार दिनों से हो रही है। सडनली बिना कुछ सोचे समझे अचानक से आपको घबराहट होती है और बीपी लो या बीपी हाई जैसा फील हो रहा है आपको। लेकिन सडनली बॉडी में एकदम मतलब एकदम से आपके एनर्जी ऐसे लगता है कि, अ, बॉडी काम नहीं कर रही है, आप बिल्कुल साइलेंट मोड में हो गए हैं, राइट। तो इस तरह की एनर्जी आपको फील हो रही है। सबसे पहले जो मैं कहना चाहूँगी, पहला मैसेज मेरा ठीक से सुने, वो ये है कि पहले आपको अपनी क्लींजिंग करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपकी, अ, इस Full Moon पे जो ओल्ड सेल्फ थी, हमारी ओल्ड स्किन थी, वो जा चुकी है। एक नई स्किन, एक नई एनर्जी हम फिर से एक टैपिंग कर रहे हैं। तो उसके लिए हमें पहले अपनी क्लींजिंग करने की ज़रूरत है, अपने ऑरा को क्लीन करने की ज़रूरत है। और ये मैसेज मैंने, अ, मुझे जो दिखाई, दिखाया गया वो इस तरह से दिखाया गया और डिकोड करने में थोड़ा सा मुझे टाइम लगा, लेकिन जो मैसेज मुझे मिला वो इस तरह से मिला जैसे साइंस का एक फार्मूला था जो उसके अकॉर्डिंग मुझे मिला है। मैंने देखा कि एक लकड़ी का टुकड़ा है जिसके दोनों छोरों पे यानी कि लेफ़्ट एंड राइट दोनों पार्ट पे एक, अ, लोहे की कील लगी हुई है और जो राइट वाला पार्ट है उस पर एक लोहे की कील के ऊपर एक गोल रिंग बनी हुई है वायर की, और वो वायर उससे टच नहीं है, यानी कील से टच नहीं है, और वो चारों तरफ है, यानी कि चारों तरफ उसने उस कील को कवर करके रखा था, लेकिन वो टच नहीं थे एक दूसरे से, राइट। और उसकी जो, अ, गोल वायर था उसी से एक और वायर जो दूसरा पार्ट था यानी लेफ्ट वाला, वहाँ जाके कनेक्ट हो रहा था, यानी सबकॉन्शियस माइंड मुझे बताया गया था कि सबकॉन्शियस माइंड यहाँ से कनेक्ट हो रहा है, और सबकॉन्शियस, अ, सॉरी, सबकॉन्शियस माइंड की वजह से ही आप थोड़ा सा ट्रॉमा या फिर, अ, ये हैवीनेस या बहुत बेचैनी, बहुत घबराहट फील कर रहे हैं because आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है वो डेवलप हो रहा है और इस वजह से जो यानी फ्रिक्वेंसी आपके सबकॉन्शियस माइंड में ऑलरेडी ऐड है, ऑलरेडी जो आपके स्किल्स डेवलप हो रहे हैं, यानी इन दिनों ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी से तो वो जो आपके स्किल्स डेवलप हो रहे हैं, वो जो सिस्टम्स आपके जो माइंड के जो डेवलप हो रहे हैं, वो थोड़ा सा डेवलप होने होने की वजह से आपको प्रॉब्लम दे रहे हैं, यानी बॉडी आपको प्रॉब्लम दे रही है क्योंकि बॉडी से ज़्यादा आपका माइंड डेवलप हो रहा है या सबकॉन्शियस माइंड आपका डेवलप हो रहा है। इसके वजह से आपको पेन, बहुत पेन आपको देखने को मिल रहा है, अपने हेडेक आपको बहुत हो रहा है, बहुत डीप मतलब हेडेक है आपको, जैसे कि कोई माइग्रेन हो या कोई आ, कोई जैसे कि बहुत बहुत बड़ा एक तरह से ट्रॉमा आपको मिला हो, कुछ इस तरह से पेन आपको हो रहा होगा, ठीक है। लेकिन ओल्ड स्किन आपकी जा चुकी है, एक नई स्किन आई है। उससे पहले आपको अपने पहली जो एनर्जी थी, जिस एनर्जी में आप टैप इन करके चल रहे थे, उस एनर्जी को let go करना होगा। और ये एनर्जी थोड़ी सी टफ रहेगी। टफ मतलब ऐसी टफ नहीं है, लेकिन ये टफ इसलिए है क्योंकि आपको पहले प्रॉपर रेस्टिंग मोड पे डाला जाएगा। ये एनर्जी चाहती है कि आप प्रॉपर रेस्ट करें। और मुझे पता है कि बहुत कुछ ऐसे पर्सन हैं आपके, आई I mean mean, इस Soul Family में कि जिनको नींद नहीं आ रही, नींद आ रही है तो बेवजह के थॉट आ रहे हैं और थॉट की वजह से आपको बहुत बेचैनी, बहुत घबराहट और ज़्यादा बढ़ने लगी है। तो आपके लिए फर्स्ट वाला मैसेज यही है कि आपको सोचना कुछ नहीं है। अब आप बोलोगे मैम हम सोचते नहीं हैं, वो अपने आप हो रहा है। बिल्कुल मैं मानती हूँ अपने आप हो रहा है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप ध्यान दें तो पहले तो अपनी एनर्जी को क्लीन करें, अपने ऑरा को क्लीन करें और वाटर के साथ जितना हो सके कनेक्शन क्रिएट करें, वाटर को ज़्यादा कंज्यूम करें, वाटर के साथ में अफर्मेशन दें, क्लींजिंग करें अपने 7 चक्रास को, ऑरा क्लीन करें, ठीक है। ये जो मुझे मैसेज मिला यूनिवर्स के थ्रू, तो मैं जो मैंने आपको बताया कि ऑरा क्लीन करने की ज़रूरत है, क्योंकि नेगेटिविटी आपने छोड़ी है, यानी कि कुछ चीज़ें आपने छोड़ी हैं और जिन चीज़ों ने जिन चीज़ों को आपने छोड़ा है उनका थोड़ा सा अंश या थोड़ी सी एनर्जी अभी भी आपकी आफ्टर Full Moon के बाद चल रही है, तो उसे थोड़ा सा क्लीन करने की ज़रूरत है। बहुत हैवी में जाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा आप सोच रहे हैं, बहुत डिप्रेशन में जा रहे हैं, डिप्रेशन में नहीं जाना है। अपने आप को जितना हो सके फुल ऑन रेस्ट करना है, रेस्ट वाली मोड में जाना है, ठीक है। मेडिटेशन नहीं हो रहा कोई बात नहीं, कोई फिक्र नहीं करनी है, लेकिन आपको रेस्ट ज़रूर करना है। इंट्यूशन अपना फॉलो करें और जो भी इन दिनों आपको डिसीजंस ले रहे हैं या जिस जो भी रास्ते आपके सामने खुल रहे हैं या जो भी अपॉर्चुनिटी या जो भी चीज़ें आपके सामने आ रही है, हो सकता है बेशक आपको थोड़ा गलत लगे या आपको मन ना हो, लेकिन आपको मैसेज है कि आपको गो विद the flow करना है। और I don't know, एक मैसेज और मुझे किसी के लिए है, मुझे नहीं पता ये कितनों के साथ रेजोनेट होगा, लेकिन मिला है तो मैं ज़रूर दे के जाऊँगी। तो मुझे मैसेज मिला है कि कुछ ऐसी सोल है जो कुछ ऐसे रिलेशनशिप के लूप में फंस गई हैं, यानी रिसेंटली कोई ऐसा कनेक्शन क्रिएट हुआ है आपका, या फिर हो सकता है मे बी आप बहुत टाइम से उसे जानते हो, एज एक फ्रेंड की तरह उसके साथ आप ट्रीट करते आए हों या एक आप टीचर की तरह उसे गाइड करते आए हुए हों, लेकिन सडनली आपके थॉट चेंज हो गए हैं, आप एक लूप क्रिएट कर रहे हैं उस एनर्जी के साथ में, उसके साथ में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, या आपको ऐसा फील हो रहा है कि इससे मेरा कोई रिलेशनशिप है या इसके साथ मेरा कुछ है, कुछ तो ऐसा है जो आ, मैं समझ नहीं पा रही हूँ या समझ नहीं पा रहा हूँ। तो कुछ ऐसी चीज़ें आपकी में भी आपको याद आ रही है या फिर आप उस लूप में फंस रहे हैं। अगर आप इस लूप में फंसे हैं तो प्लीज़ कट करें, ठीक है, क्योंकि ये एनर्जी आपके लिए नहीं है, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको, आपने एक लूप क्रिएट हो चुका है आपके बीच में और आप उसी लूप में बार बार टैप इन कर रहे हैं। उस लूप को आपको तोड़ने की ज़रूरत है। किस तरह से जो तोड़ना है, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करना है और एक आपको इन्फिनिटी का जो सिंबल होता है उसे इमेज करना है कि आप दोनों का ये लूप है और इसे आप कट कर रही है और आप इसे जला रही है, ठीक है। इस तरह से इस लूप को कट करना है आपका और जिसके साथ में आप ज़्यादा सोच रहे हैं उस एनर्जी की वजह से, ठीक है। क्योंकि आपको अब मैं बता दूँ जो आफ्टर Full Moon की एनर्जी रहेगी, इनर विजडम की रहेगी, बहुत ज्ञान, बहुत नॉलेज, बहुत चीज़ों के बारे में, रेयर रेयर चीज़ों के बारे में आपको पता चलने वाला है, बहुत डीप जाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले बॉडी रेस्ट चाहती है, डीएनए रेस्ट चाहता है, माइंड आपका रेस्ट चाहता है, सबकॉन्शियस माइंड आपका रेस्ट चाहता है। हाँ, मैं मानती हूँ सबकॉन्शियस माइंड कभी रेस्ट नहीं करता है, लेकिन जो हमारा माइंड है उसे रेस्ट की ज़रूरत है, क्योंकि आप ज़्यादा सोच रहे हो, ज़्यादा बेचैन फील कर रहे हो, ज़्यादा परेशान हो रहे हो और इसकी वजह से आप मे बी आपको ऐसा लग रहा है कि आप डिप्रेशन के शिकार हो रहे हो, तो इस चीज़ से बचना है। हो सकता है आपको बहुत घबराहट, बहुत फील हो रही हो, तो जितना हो सके कुछ मेडि मेडिकल स्टोर से जाके थोड़ा सा आप मेडिसिन का भी यूज़ करें, कुछ ऐसी टैबलेट वहाँ जाके आप उनको बताएं कि आपको सडनली इस तरह से घबराहट हो रहा है, सडनली आपको एक एक क्या कहते हैं उसे, मैं भूल गई हूँ, डिप्रेशन जैसा फील आपको हो रहा है, तो ये आप जाके कंसल्ट करें और थोड़ा सा मेडिसिन का सहारा लें या उपयोग करें, क्योंकि आपको इन दिनों रेस्ट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और वही आप कर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि आप अनकंडीशनल लव तो समझ गए हैं या जानते हैं, आपके चारों तरफ एनर्जी जनरेट हो गई है, चारों तरफ से एनर्जी आ रही है, लेकिन उसे एक्सेप्ट करने के लिए अभी आप रेडी नहीं हैं, या फिर आपका सबकॉन्शियस माइंड या आपका माइंड लेवल पे आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो पहले अपने आप को रेडी करना है उस फोर्स को रिसीव करने के लिए, उस उस एनर्जी को रिसीव करने के लिए, क्योंकि यूनिवर्स की तरफ से इंटेंशन सेट हो चुकी है, आपकी भी इंटेंशन सेट हो चुकी है। आपने भी काफ़ी बार बोला है कि मैं पॉजिटिविटी को क्लेम करता हूँ या करती हूँ, अपनी ब्लेसिंग्स क्लेम करती हूँ या करता हूँ, तो आपकी जो इंटेंस है वो सेट हो चुकी है, उसके ऊपर वर्क हो रहा है और उसी की एनर्जी आपको बार बार रिसीव हो रही है। लेकिन इन केस आपकी माइंड की जो स्थिति है या आपके बॉडी की जो स्थिति है इस इन केस उस चीज़ को रिसीव करने के लिए रेडी नहीं है। तो सबसे पहले अभी आपको अपना माइंड और बॉडी पे काम करने की ज़रूरत है और आपका जो डिवाइन I mean feminine का जो पार्ट है उसे बैलेंस करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा अलोम विलोम करें, अपने अंदर के मैस्कुलिन एंड फेमिनिन को बैलेंस करें, या मेडिटेशन आप जानते हैं Dm और Df बैलेंस करने का तो वो करें, या फिर नहीं जानते हैं तो मेरी बात सुनें, सिर्फ बैठना है, यूनिवर्स से एनर्जी लेनी है, यानी ऊपर से यूनिवर्स की एनर्जी आपको आता हुआ फील करना है, वाइट लाइट, और वो वाइट लाइट रूट चक्रा से नीचे आपके अर्थ में जा रही है, यानी अर्थ का जो लास्ट का क्रिस्टल कोर है वहाँ तक जा रही है, और अर्थ में जाते हुए वो एनर्जी पिंक लाइट में चेंज हो गई है। तो ये दोनों एनर्जी वापस आपको अपने हार्ट चक्रा पे रिसीव करनी है, वाइट प्लस पिंक, और इन दोनों को फील करना है कि ये दोनों आपस में घूम रही हैं, यानी कि मेल एंड फीमेल आप दोनों के भीतर का, आई मीन अपने अंदर, आपके अंदर का फेमिनिन एंड मैस्कुलिन दोनों बैलेंस हो रहे हैं और यूनिवर्स की गोल्डन लाइट आपको हील कर रही है। इस तरह से छोटा सा है एक रेमेडी है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं बैलेंस करने के लिए, बहुत आपको यूज़फुल रहेगा, राइट। तो अभी आपको आपकी जो ओल्ड स्किन है वो जा रही है, ओल्ड पैटर्न आपका जा रहा है, ओल्ड सारी चीज़ें आपकी ख़त्म हो रही हैं, तो उसके लिए घबराना नहीं है। और ये जो थोड़ी सी आपको बियर्ड वाली एनर्जी फील हो रही है because आपको एक नई एनर्जी के साथ में काम करना है, तो उससे पहले आपको अपने माइंड और बॉडी को दोनों को बैलेंस करने की ज़रूरत है। और सबकॉन्शियस माइंड तो आपका ऑलरेडी एक्टिव है, क्योंकि वो बहुत सारी इंफॉर्मेशन को, बहुत सारी चीज़ों को जनरेट कर रहा है, कनेक्ट कर रहा है फोर्स एनर्जी को, फ्रिक्वेंसी को, बट आपका बॉडी लेवल पे आप उसके लिए रेडी नहीं हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। तो ओवर थिंकिंग से बचना है और अपने आप को बैलेंस करना है। तो या ये है आप लोगों के लिए गाइडेंस। आई होप आपको समझ में आया हो। मैं जानती हूँ थोड़ी डिफ़िकल्ट एनर्जी है, लेकिन आ, मैं आपको बता चुकी हूँ किस तरह से इस एनर्जी से डील करना है, तो मे बी आप इस एनर्जी को अच्छे से डील कर पाओगे। तो या इसी के साथ चलती हूँ, और अगर आपके साथ रेजोनेट हुआ है, आपके लिए बेनिफिट रहा है, तो प्लीज़ मुझे लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, खुश रहें, बाय बाय।